सब्सक्राइब करें india top news channel और बेल आइकन दबाना ना भूलें। india top news अपने क्षेत्र की खबरें सबसे पहले पाएं।
नमस्कार, india top news में आपका स्वागत है। ब्रेकिंग न्यूज, नगर निकाय चुनाव के प्रचार प्रसार में जोरों शोरों से लगे प्रत्याशी। जनपद बलिया में आगामी नगर निकाय चुनाव को लेकर के प्रत्याशी अपने प्रचार प्रसार में जोरों शोरों से लगे हुए हैं। बृजेश दुबे ने खास बातचीत में बताया कि जनपद बलिया समस्याओं का भंडार हो चुका है। बताया कि वर्तमान में चाहे सड़क व्यवस्था हो, जलजमाव हो, पूरी तरह से इस स्थिति को दयनीय बना दी है। जनता बिल्कुल तबाह है। दावे तो तमाम किए गए लेकिन धरातल पर कुछ भी नहीं दिखा। वर्तमान में बरसात का मौसम है और जलजमाव के कारण गंभीर बीमारियों के चपेट में लोग आ रहे हैं। सुनिए आगामी नगर निकाय चुनाव के प्रत्याशी बृजेश दुबे ने क्या कुछ कहा।
पालिका परिषद का अध्यक्ष नहीं बने। संघर्ष हम लोगों ने किया है। नारद राय हमारे आदरणीय नेता हैं, उन्होंने संघर्ष किया है, ठीक है ना। हम लोग संघर्ष करके नेता बने, गलियों में चौराहों पे घूम घूम के झंडा लेकर, बैनर लेकर, हम लोग बैनर पताका लेकर घूमने का काम कर, किए हैं। और चेयरमैन साहब एक बहुत बड़े घर के, बहुत बड़े घराने के, एक उद्योगपति के घर के से आते हैं। उन्होंने कभी संघर्ष किया नहीं, ठीक है ना, उन्होंने कोई संघर्ष नहीं किया। उन्होंने वो अचानक जो है चुनाव जीत गए और बलिया की जनता अपने को ठगी सी महसूस कर रही है। जनता को यह लग रहा है कि हमने बहुत गलत अध्यक्ष को चुन लिया, हमको एक ऐसा अध्यक्ष चुनना चाहिए था जो जन समस्याओं को लेकर संघर्ष किया होता है, अगर तो वो हो, होना चाहिए, नहीं तो उसको चुनना ही नहीं चाहिए। उस हाँ।
दुबे दुबे जी, जनता अ, बड़ा एक्सेप्ट कर रही है आपको, अ, जनता के दिलों में धीरे धीरे आप बस रहे हैं, कारण क्या है? और अगर जनता आपको मौका देगी तो आप जनता के लिए क्या करेंगे?
आदरणीय जनेश्वर मिश्रा जी के बताए हुए रास्ते पर चलने का काम जिंदगी भर मैंने किया है और मैंने जनता के समस्याओं को लेकर संघर्ष किया है। जिलाधिकारी कार्यालय पे जाके, नगर पालिका के प्रशासन के पास जाके, ईओ के पास जाके मैंने जिंदगी भर ये काम किया है। इसलिए आज बलिया शहर से एक चर्चा आ रही है कि एक मंटू दुबे एक लड़का है, वो भी अध्यक्ष बनने लायक है। और सबसे बड़ी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि मेरे कार्यशैली में, मेरे दिनचर्या में 16 घंटा काम करने की प्रवृत्ति है। मैं 16 घंटा काम करता हूं और बाकी के 6 घंटे में मैं अपना, बाकी के जो 8 घंटे हैं, सारी 6 घंटे नहीं 8 घंटे, मैं जो 8 घंटे हैं उन 8 घंटों में मैं सोने का काम करता हूं, दैनिक कार्यों से निवृत्त होने का कार्य करता हूं, स्नान आदि करता हूं, भोजन आदि करता हूं और मैं 16 घंटा लगातार काम करता हूं।
जनता अगर मौका देगी तो क्या करेंगे आप?
जनता अगर मैं मौका देगी तो मैं दुकान को छोड़ दूंगा और 16 घंटा जनता के लिए काम करूंगा। हमारा नगर पालिका हमारा नगर पालिका, हमारे अध्यक्ष अगर बन जाने के बाद, हमारे अध्यक्ष बन जाने के बाद नगर पालिका रात को भी उसकी ऑफिस खुली रहेगी और वहां हम सड़कों को नपवाएंगे, सड़कों को बनवाएंगे, सुंदरीकरण की दिशा में जो भी कार्य होगा वो काम करेंगे और रात को भी मेरा दफ्तर चलता रहेगा। मैं रात को भी आठ बजे से लेकर रात ग्यारह बजे तक उस दफ्तर को तीन घंटा और चलाने का काम करूंगा और नगर पालिका के सारे अधिकारियों को बुलाकर उनके साथ नियमित मीटिंग मीटिंग करूंगा, ब्रीफिंग करूंगा और आपको एक बेहतर नगर पालिका अध्यक्ष देने का काम करूंगा अपने रूप में।
बहुत बहुत
बता दीजिए। मैं ब्रजेश कुमार दुबे मंटू, समाजवादी पार्टी के गठन से लेकर आज तक समाजवादी पार्टी से जुड़ा हुआ व्यक्ति हूं। मैंने आदरणीय जनेश्वर मिश्रा जी, चंद्रशेखर जी और मुलायम सिंह जी के साथ मिलकर इस बलिया में समाजवाद का झंडा बुलंद करने का काम किया हूं और जन समस्याओं को समय समय पर उठाते रहने का काम मैंने बखूबी।
अ, दुबे जी, वर्तमान में बलिया जनपद में जो अ, गंदगी का अंबार है उसको अ, बलिया नगर का पहचान माना जा रहा है।
हाँ,
आखिर क्या वजह है कि पूरा बलिया जनपद गंदगी के अंबार से जूझ रहा है?
इसकी वजह है एक ठोस पहल नगरपालिका प्रशासन के द्वारा नहीं किया गया। समय रहते, अब तो इन लोगों के पास समय है नहीं, समय रहते इन लोगों ने एक ठोस मास्टर प्लान नहीं बनाया और एक एजेंसी को इस पूरी नगर की सफाई का व्यवस्था एक एजेंसी को दिया, जिस एजेंसी ने इस बेड़ा गर्क कर दिया पूरे नगर पालिका परिषद का।
वर्तमान में अ, सड़क की व्यवस्था कैसी है?
सड़क की व्यवस्था, गड्ढे हैं सड़क में, सड़कों पे गड्ढे हैं, गंदगी का बार है।